तो hello friends, welcome back to your channel. तो एक इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए जो कि AIIMS की BSc NURSING काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं। आपके माइंड में कुछ क्वेश्चंस होंगे जिसको हम सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। पहला क्वेश्चन होगा, आप ये सोच रहे हैं क्या मुझे काउंसलिंग में बुलाया गया है, मुझे AIIMS में सीट मिलेगी। दूसरा क्वेश्चन ये होगा, क्या आपको मनपसंद AIIMS में सीट मिलेगी। और तीसरा क्वेश्चन होगा, मेरी रैंक कम है तो क्या मुझे AIIMS में सीट मिल सकती है। तो इस पूरे वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि आप खुद सॉल्व कीजिए कि आपको कैसे चॉइस फिलिंग करनी है, क्योंकि यहाँ पे आपको स्मार्ट चॉइस फिलिंग करनी है। बिल्कुल ध्यान से आप सुन लीजिए, स्मार्ट चॉइस फिलिंग से ही आपको सीट मिल सकती है, चांसेस बढ़ जाती है। वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको ये बताना है कि आपके रैंक के अकॉर्डिंगली कौन सी सीट आपको मिल सकती है। देखिए, वीडियो के ऊपर लिंक में मैं एक डिस्क्रिप्शन दे रहा हूं, उस वीडियो का पहले आप जरूर से देख लीजिएगा। उसमें मैंने चार पीडीएफ अटैच किए हैं जिसमें मैंने बताया है कि टॉप रैंकर्स अनरिजर्व कैटेगरी के सीरियल वाइज, एससी कैटेगरी के, एसटी कैटेगरी के, ओबीसी के और ईडब्ल्यूएस की मैंने बना दी है। जो लिस्ट AIIMS की आई थी उसी से वो लिस्ट बनी है और उसमें बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि आपकी पोजीशन अनरिजर्व में क्या है, आपकी पोजीशन ओबीसी में क्या है, एससी में क्या है, एसटी में क्या है, ईडब्ल्यूएस में क्या है। उसके बाद आप जज कर पाएंगे कि मेरी क्या पोजीशन है करंटली सीट्स के अकॉर्डिंग। देखिए, बहुत ध्यान सुनिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, मैं उसमें कोई स्लाइड नहीं दिखा रहा हूं, आपको सिर्फ सीट की स्लाइड दिखा रहा हूं। पहली बात हम बात करते हैं, जो नोटिस आया है उसमें फाइनल सीट पोजीशन जो आई है, जिसको मैंने अभी आपके सामने दिखा रहा हूं, इसमें इन्होंने बताया है टोटल ट्वेल्व AIIMS हैं। कितने हैं? ट्वेल्व। ये आपको बात बिल्कुल क्लियर है। इस ट्वेल्व AIIMS में टोटल जो सीट्स है कितनी है? एट फिफ्टी वन। ये भी बात आपको बिल्कुल क्लियर है, आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे एट फिफ्टी वन सीट्स है। ठीक है, अब बात आती है कि अनरिजर्व के लिए कितनी है। अब अनरिजर्व की सीट पहले आप समझ लीजिए, अनरिजर्व की सीट ओबीसी से भी भरती है, एससी से भी भरती है, एसटी से भी भरती है, ईडब्ल्यूएस से भी भरती है, जनरल से भी भरती है। तो अनरिजर्व सीट के लिए कोई फाइटिंग नहीं होती, सिंपल मेरिट बेस्ड एंट्री होती है। तो इसकी है तीन सौ तैंतीस सीट, बहुत ध्यान से समझिएगा। दूसरा है आपका ईडब्ल्यूएस, उसकी है टोटल सेवेंटी नाइन सीट्स। एक कैटेगरी पीडब्ल्यूडी वाली है, उसकी बात नहीं करेंगे क्योंकि सब उसमें नहीं कवर होते हैं, हम जनरल बात करेंगे। हालांकि वो जब सीट वैकेंट होती है वो भी सीट भरी जाती है। अभी मैं ऑलमोस्ट कंफर्म सीट्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है, काउंसलिंग के प्रोसेस में। तो थ्री थर्टी सीट सीट्स हो गई अनरिजर्व की, ये सभी कैटेगरी से भरेंगे, ओपन होती है। ईडब्ल्यूएस की सेवेंटी नाइन है, ओबीसी की टू हंड्रेड सेवनटीन है, एससी की वन सिक्सटीन है और एसटी की सिक्सटी फोर है। तो पहला एनालिसिस आपको करना है, मैंने जो बताया ऊपर वीडियो का लिंक है उसमें चार पीडीएफ है, डाउनलोड कीजिए। पहली बात करते हैं ईडब्ल्यूएस वालों की। तो ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे ध्यान दें कि सेवेंटी नाइन सीट्स हैं उनके पास, सिक्स की अभी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप, आप मान के चलिए कि इधर उधर सीट खिसकती भी है, मैं एकदम मैक्सिमम पॉसिबल कंडीशन बता रहा हूँ। सेवेंटी नाइन सीट्स हैं, आप उस पीडीएफ पे देखिए, अगर आप टॉप सेवेंटी नाइन में आ रहे हैं ईडब्ल्यूएस में तो आपकी सीट ऑलमोस्ट, मैं कहूंगा ऑलमोस्ट ninety nine point nine nine percent confirm है, अनलेस एंड अनटिल आप कोई गलती ना कर बैठे, मतलब आपके डॉक्यूमेंट गलत हैं या आप खुद सीट ना लें।
या कोई ऐसी मेजर कोई और प्रॉब्लम आ जाए टेक्निकल। लेकिन ईडब्ल्यूएस के बच्चे 79 सीट्स हैं, टॉप 79 स्टूडेंट्स की सीट कंफर्म। आगे हम डिस्कस करते हैं और क्या हो सकता है, ठीक है। OBC, OBC candidates 217 seat confirm. Rank देखिए, अगर आप टॉप 217 में आ रहे हैं कंफर्म। अभी आप इसकी बात नहीं करिए कहां पे आपको सिलेक्शन लेना है, क्योंकि आपके सिलेक्शन पे आपको सीट मिल भी सकती नहीं मिल सकती, ये स्मार्ट काउंसलिंग का प्रोसेस है, वो मैं अलग से बताऊंगा। तीसरी चीज एससी 116, टॉप 116 में है, सीट कंफर्म आपको मिल रही है AIIMS की सीट। एसटी टॉप 64 में है, कंफर्म आपको मिल रही है। अब बारी आती है अनरिजर्व की, ठीक है। तो अनरिजर्व कैटेगरी में जनरल कैंडिडेट्स भी आते हैं। अब देखिए अनरिजर्व में कितनी सीट्स हैं यहाँ पे, अनरिजर्व में टोटल 333 सीट्स। अब इन 333 सीट में SC candidate, OBC candidate, EWS और एसटी कैंडिडेट से भी फिल होगी। तो मेरा जो कैलकुलेशन आया है, मैं अप्रोक्सीमेट आपको बता दे रहा हूं कि मेरे हिसाब से 100 सीटें, 100 टू 125 सीट जो है जनरल कैटेगरी वालों के लिए आ जा रही है। मतलब टॉप 125 में अगर आप आ रहे हैं, मेरा इवैल्यूएशन है, आगे पीछे हो सकता है, मैं आपका कॉन्फिडेंस लेवल बताने के लिए, बढ़ाने के लिए कर रहा हूं कि टॉप 125 वाले ये मान के चले कि ऑलमोस्ट उनको वन सीट मिल जाएगी, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो मैंने क्या बताया अभी, अनरिजर्व वालों के लिए हो गया कितना, अब मैं फाइनल डेटा बता रहा हूं आपको। अनरिजर्व वाले टॉप 125 ऑलमोस्ट कंफर्म आने की सीट उनको मिल जाएगी, अनरिजर्व जनरल कैटेगरी कैटेगरी की बात कर रहा हूं। ईडब्ल्यूएस का मैं और डिटेल देता हूं। ईडब्ल्यूएस की 79 कैंडिडेट, 79 सीट्स हैं और आप मान के चलिए कि इसमें 43 सीट्स ऐड कर दी क्योंकि वो अनरिजर्व में जा रही है, तो आप मान चलिए 122 मतलब 125, टॉप 125 ईडब्ल्यूएस वाले टॉप 125 में आपकी सीट कंफर्मिटी होने की चांसेस है। जनरल कैटेगरी की टॉप 21, टॉप 125 और ईडब्ल्यूएस की जो अपनी लिस्ट है उसमें टॉप 125 की सीट कंफर्म होने की चांसेस है। ओबीसी की बात करें 217 सीट है, लेकिन इसके साथ साथ मैं ये कहूंगा कि ओबीसी की जो रैंक आई है ना, तो उसमें टॉप 217 का तो ऑलमोस्ट कंफर्म है, लेकिन मैं कह रहा हूं कि टॉप 400 तक है उनका भी ऑलमोस्ट कंफर्म है, टॉप 400 तक भी ऑलमोस्ट कंफर्म है ओबीसी, ठीक है। एससी की बात करते हैं, एससी है 116, कितनी है 116। तो अगर बात करें टोटल 116 सीट्स है, लेकिन मैं ये मान के चलता हूं कि 125, 125 मैं डेटा दे रहा हूं, 125 तक सिलेक्शन ऑलमोस्ट कंफर्म है एससी कैटेगरी में। एसटी में मैं कहूंगा 64 सीट्स, टॉप 64 एसटी में सिलेक्टेड है, ठीक है। इसके आगे मैं सीट 70 तक बढ़ा सकता हूं, लेकिन 64 अभी मैं कहूंगा। तो मेरा जो कंप्लीट डेटा है उसकी समरी क्या होगी, जनरल कैटेगरी 125 तक जा रहा है, EWS अपनी कैटेगरी में 122 तक जा रहा है, ओबीसी अपनी कैटेगरी में 410 तक जा रहा है और अप्रॉक्सीमेटली, एससी अपनी कैटेगरी में जा रहा है 125 तक और एसटी अपनी कैटेगरी में जा रहा है 164 तक। आप सीट मैट्रिक्स ऊपर की वीडियो से डाउनलोड कीजिए, देखिए जो मैंने डेटा दिया है उसमें आपकी क्या रैंक आ रही है, तो आप उसमें अगर इसमें आ रहे हैं तो ऑलमोस्ट आपकी सीट कंफर्म है। अब समझिए बात को, सेकंड पॉइंट, जिनका इसमें नहीं आ रहा है तो उनको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि, क्योंकि यहां पे चॉइस फिलिंग का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। आपकी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंगली आपको सीट मिलती है, इसीलिए यहां पे मॉक राउंड कराया जा रहा है। बात समझिएगा, मॉक राउंड कराया जा रहा है। मॉक राउंड का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, इसलिए फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में जो जा रहे हैं उनको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी AIIMS वालों ने दी है कि वो मॉक राउंड से अपनी सीट इवैल्यूएट कर ले, वरना गलत चॉइस फिलिंग की होने की वजह से आपको सीट मिलने के बजाय सीट नहीं मिलती, क्योंकि आपकी चॉइस फिलिंग गलत रहती है। आपकी रैंक है नीचे, आपने टॉप न्यू दिल्ली वाला AIIMS लगा रखा है और जो और नीचे वाला है वो आपने सबसे आखिरी में लगा रखा है, और आपको मिलना चाहिए था आखिरी वाला, आपने लगा रखा है पहला वाला, आपको सीट नहीं मिली और उस प्रेफरेंस पे आगे की रैंक वालों को मिल गई। ठीक है, तो ये फर्स्ट काउंसलिंग में हो जाता है, लेकिन क्योंकि मॉक राउंड की फैसिलिटी यहाँ प्रोवाइड की, जिसको हम एक्सप्लेन करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो वहां आपके पास ब्रिलियंट अपॉर्चुनिटी है कि अपनी सीट आप कंफर्म कर ले जाइए फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में। अच्छा, जो मैंने डेटा बताया ये फिक्स डेटा है, तो वो बच्चे घबराए नहीं जिनका मैंने नाम उस रैंक में नहीं रखा है, मैंने ऑलमोस्ट कंफर्म बताया है। ठीक है, इसको आप 50-50 सीट और बढ़ा लीजिए, 50-50 सीट्स आप और बढ़ा लीजिए हर कैटेगरी में, वहां तक ये भाग सकती है बहुत आराम से। क्योंकि, क्योंकि नंबर ऑफ कंडीशन होती है, कई बच्चे एडमिशन नहीं लेते, कई बच्चों का कहीं और हो गया होता है, कई बच्चों से टेक्निकल डिफॉल्ट हो जाती है, कई सीटें छूटती हैं, ऐसा नहीं था कि 100% एडमिशन होता है, तो वो मूव करती है सीट। ठीक है, तो ये तो काउंसलिंग से चीजें क्लियर होती है। मैं आपको सजेशन दे रहा हूं, आप अपना दिमाग खुद लगाइए और आपके पास डेटा है, आप खुद एनालिसिस कर सकते हैं। जो मैं चीज समझाने की कोशिश कर रहा हूं आप समझ गए होंगे कि आपका सिलेक्शन EWS में होगा, OBC में होगा, SC में होगा, ST में होगा, तो आपकी कैटेगरी वाइज डिपेंड करता है, लेकिन अनरिजर्व कैटेगरी में सभी आते हैं। तो करनी है स्मार्ट काउंसलिंग, तो बने रहिए हमारे चैनल साथ, जैसे ही कोई और अपडेट आता है हम आपको देंगे और नेक्स्ट हम आपको मॉक राउंड की स्पेशलिटी बताएंगे। और सब्सक्राइब कर लिए हमारे चैनल को। Thank you very much and best of luck.